Okay, let's start without wasting time. कल हम लोगों ने देखा था कि Nifty में अपना एक मूवमेंट आने को है, पेंडिंग था, ठीक है। क्यों? Nifty IT and दूसरा आपका रिलायंस का, दोनों ने ब्रेकआउट दिया था, Nifty में मूवमेंट तेज आया। सेकंड चीज़ हम लोगों ने भी देखी थी कि अगर सेलर्स के एरिया में आती है तो अपने लोग शॉर्ट का ट्रेड भी इसमें ढूंढ लेंगे। थर्ड चीज़ हम लोगों ने क्या देखी थी कि अगर तेज़ी को लीड करती है बैंक Nifty तो तेज़ी सस्टेन रहती है, और अगर गिरावट को लीड करती है बैंक Nifty तो गिरावट भी सस्टेन रहती है, नहीं तो आपको जनरली देखने को मिलता है कि वो सस्टेनेबल नहीं रहता। सेकंड चीज़ हम लोग एक चीज़ और डिस्कस करेंगे, जो लास्ट में कॉल बायर्स, ये आपका जो लास्ट में मार्केट गिरा है, क्या इसमें एक प्रॉफिट बुकिंग है या फिर आपका ऊपर से सेलिंग आई है, क्या है, वो देखने वाली चीज़ है, ठीक। सबसे पहले मैं आपको कुछ आज मैं इसमें इसमें इस तरीके से स्क्रीन इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि मुझे कुछ चीज़ें समझानी है। अगर आप मुझे कमेंट्स बता देना कि ये बेहतर है, बोर्ड पे बेहतर है, मेरे ख्याल से ये बेहतर रहेगा because यहाँ पे आपको आ, कुछ छोटी मोटी चीज़ें जो बतानी होती है, लेवल्स प्रॉपर ड्रॉ करके दिखा सकते हैं, सब चीज़ें मेरे हाथ में होती हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, चलो। सबसे पहले जो पहली चीज़ क्या दिखानी है मुझे, वो ये दिखानी है कि अगर आप देखोगे तो Nifty बैंक का स्पॉट में ये हाई बन रहा है, डबल टॉप दिख रहा है, वेयर एज फ्यूचर में मैंने आपको बताया कि फ्यूचर कुछ और कर रहा है, स्पॉट कुछ और कर रहा है, मतलब that means कुछ तो गड़बड़ है। या तो ट्रेड मत लो, या ट्रेड है तो फिर उससे एग्जिट कर देना चाहिए, या फिर कोई फ्रेश ट्रेड नहीं करना चाहिए, ठीक। तो यहाँ वाले पे देख रहे हो पॉइंट नंबर वन और point number two. Point number two अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्या हो रहा है, दोनों टच कर रहे हैं। वेयर एज फ्यूचर में अगर आप देखोगे तो काफ़ी डिस्टेंस है इन दोनों के बीच में, तकरीबन तकरीबन आपका फिफ्टी पॉइंट से ज़्यादा का डिफरेंस है, करेक्ट। इसका मतलब क्या है, कुछ प्रॉब्लम वाली बात है। तो यहाँ से आपका ये गिरना। अभी मैं Nifty का भी बताऊंगा। Nifty भी हम लोगों ने नाइनटीन एटी एट, एट एट्टी के आसपास देखा था कि एट हंड्रेड पहला लेवल था सेलर्स का एरिया, दूसरा एट एट्टी था, है ना। तो वहाँ दोनों से एट एट्टी से ही एग्जैक्टली फॉल किया है। अभी फ़िलहाल देखते हैं, मैं इसको सिंगल चार्ट में कर देता हूँ और अब देखते हैं आगे करना क्या है, और वन डे के चार्ट पे आके देखेंगे कि क्या यहाँ से गिरावट और कंटिन्यू रहेगी या फिर अपना ये हो गया जस्ट अ प्रॉफिट बुकिंग है, ठीक। आप मेरे को बताना कि आपने कोई ट्रेड लिया था इस फॉल्स ब्रेकआउट में, कॉल लेके फंसे हो या पुट लेके फंसे हो, जो भी चीज़ है, ठीक। अभी मैं बात करता हूँ तो यहाँ से हटा देता हूँ इसको। क्या बन रहा है आप ध्यान से देखो, मार्केट ऊपर आ रहा है, ऊपर आके बैंक Nifty, ठीक है, बैंक Nifty, Nifty नहीं बैंक Nifty आपका प्रेशराइज हो रहा है ऊपर से आके, लगा था कि आपको ये तोड़ देगा, बट Nifty के साथ साथ कैरी कर लेगा, बट करा नहीं उसने, ठीक। ये ब्रेकआउट पॉइंट है अपना, सबसे पहले इंपॉर्टेंट लेवल अपने को मार्क करना है, जहाँ के नीचे ही अपने लोगों को पता चलेगा कि यहाँ पे सेलर्स ज़्यादा थे और मंदी के बारे में हमें ये प्रॉफिट बुकिंग है नॉर्मली, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं कि यहाँ से मार्केट घुस जाएगा या गिर जाएगा, नॉर्मली प्रॉफिट बुकिंग आनी ही होती है जब इतनी ज़बरदस्त रैली आती है ना, वो किसी भी टाइम। अगर आप यहाँ से देखो, चलो मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देखोगे तो ये Nifty का क्या है अपना सेल Nifty एट, हम लोगों ने अटैम्प्ट कहाँ किया था, पहले राइटिंग वाले जोन पे 787 पे आपको राइट करना, ठीक, और एसएल था 818 का। उसके बाद देखो कॉन्ट्रा ट्रेड है based on upper resistance and sellers का एरिया, यही सेलर्स के एरिया में आपको डिस्कस कर रहा था, ठीक है। मैंने लिख भी दिया था कि रिस्की ट्रेडर हो तो अवॉइड कर देना, सेफ ट्रेडर करना, ठीक, और हाफ क्वान्टिटी करा दिया था। फिर 799 पे ही हम लोग इसमें से निकल गए थे, somewhere around exited 799। Bank Nifty 300 पे बाय करी, 350 पे करी, 400 तक का टारगेट था, उस बैंक Nifty ने अपना टारगेट पूरा किया था, ठीक है। मैं बात करता हूँ, आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं कि क्या चीज़ है लेवल्स, ठीक। अभी इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया हम लोगों ने क्या नोट किया था, पहला क्या था 440 से फोर फाइव हंड्रेड का जोन था, और दूसरा आपका, अ, ये था 800 का, 44 800, ठीक है। तो ये आपकी अल्टीमेट रेजिस्टेंस है, जैसे Nifty की अट्ठारह आठ सौ थी, अट्ठारह आठ सौ पचा-, पच्चीस के आसपास वही सारा जो था, ठीक है, वो वैसा ही इसका ये रेजिस्टेंस है। तो वही अगेन सेम स्ट्रेटेजी रहेगी कि यहाँ पे आएगी तो सेल के बारे में सोचेंगे, ठीक है। अब अगर आप देखोगे तो ये रेजिस्टेंस भी इसने कई बार हिट कर ली, यानी मुझे बाय कहाँ करना है पहले वो देखते हैं, ठीक। अगर मैं बात करता हूँ तो आज खुल गई साइडवेज, और हम लोगों ने Nifty का ट्रेड, चलो जिक्र करूँगा Nifty के बारे में, अभी पहले बैंक Nifty पे आते हैं, ठीक है। यहाँ देखोगे आप तो फर्स्ट टाइम इसने यहाँ पे ट्राई किया, ऊपर खुलते ही फिर नीचे आ गया, फिर उसके बाद दोबारा आज इसने ट्राई किया, नीचे आ गया, फिर दोबारा गया और यहाँ से एक शार्प आपका प्रॉफिट बुकिंग आई। इस लेवल को तोड़ते हुए मौका भी नहीं मिला कि शॉर्ट करने का, ठीक है। मतलब जब तक मैं शॉर्ट का ट्रेड देता तब तक आपका कैंडल बन चुकी थी, ठीक है। एनीवेज, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अब हमें फ्रेश बाइंग के बारे में कहाँ सोचना है, फोर्टी फोर, फोर फोर्टी के ऊपर, ठीक है। इसके ऊपर पहला लेवल आ रहा है फ्रेश बाइंग का। दूसरा लेवल कहाँ पे आ रहा है, सपोर्ट एरिया पे। सपोर्ट एरिया कौन सा है, समवेयर अराउंड, थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ये गैप पेंडिंग है, ये 950 के आसपास का और 840, ठीक है। ये आपके सपोर्ट एरियाज हैं। इसलिए मैं कह रहा था लैपटॉप पे थोड़ा सा आसान रहता है क्योंकि मेरे हाथ में होती चीज़ें, ठीक है। तो या तो इस एरिया पे बाय करना है या फ्रेश इसके ऊपर जाएगी तब आपको बाय करना है, सिंपल, ठीक है। Gap up gap down sideways इसी के, इसी के अंदर खुलना चाहिए। बहुत बड़ा गैप अप या बहुत बड़ा गैप डाउन इससे नीचे या ऊपर खुलता है, इग्नोर ही करना होता है ट्रेड को, है ना, वो चीज़ ध्यान में रखना। नेक्स्ट चीज़ हमें दूसरी चीज़ क्या है, पहली तेजी का साइन कहाँ दिखेगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये एक कैंडल ने यहीं ब्रेकडाउन दे दिया और तकरीबन इसी के आसपास 44,200 के आसपास, यानी मुझे पहला मजबूती का साइन तब मिलना शुरू होगा जब 44,200 के ऊपर निकलना शुरू करेगी। इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लो यहाँ से ये ब्रेकआउट देती है, ठीक है, कल ऊपर खुल के यहाँ पे ब्रेकआउट देती है, मान लो गैप अप खुली तो यहाँ का सपोर्ट के साथ पॉजिटिव एक्शन पे बाइंग की साइड जा सकते हैं, बिकॉज ये आपका एक सपोर्ट एरिया है। और ये वाली कैंडल, कौन सी कैंडल, दिस वन कैंडल आपका फॉल्स ब्रेकडाउन की कैंडल कहलाई जाएगी। इसके बाद फिर आपके तेजी से अपर रेंज को टेस्ट करेगी। वेयर एज अगर इसके लो को तोड़ेगी, ठीक है, इसका लो टूटेगा तो अगेन ये इनसाइड बार में बन जाएगी, तो आपको एक शॉर्ट का ट्रेड उधर मिल जाएगा, ठीक।
यानी कि कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स आ रहे हैं जो मार्क करने वाले हैं, 44,175 हो गया एक, 44,440 हो गया, और तीसरा आपका हो गया 4450 के आसपास का। ये टूटेगा देन आपका 950 के आसपास तक का आपको एक ट्रेड मिलेगा। बस 950 से नीचे की मैं शॉर्टिंग के लिए प्लान नहीं कर रहा हूँ। 440 के ऊपर एक फ्रेश शॉर्ट कवरिंग का मूव आपको देखने को मिलेगा। कल आपका इसका बैंक एक्स का एक्सपायरी भी है ना। चलो नेक्स्ट आते हैं अपन लोग Nifty पे, ठीक है। Nifty का तो सिंपली यहाँ पे आपका डेटा भी Nifty का सुबह से स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, तो Nifty में तो अपने को शॉर्टिंग के बारे में सोचना था। यहाँ पे एक जगह पे इसने 11:35 के आसपास इसने एक टॉपिंग के सिग्नल दी थी, जहाँ पे मैंने शॉर्ट का ट्रेड भी दिया था। इस जगह पे इस कैंडल के नीचे मैंने शॉर्ट करवाने की कोशिश की थी, छोटा सा एसएल बनना था 818 का ही, चला नहीं ट्रेड, वापस से कॉस्ट टू कॉस्ट पे आ गया था। मैं बात करता हूँ इसका 880 दिख रहा है, ये एग्जैक्टली 880 से कल हम लोगों ने इस बात का जिक्र भी किया था, 880 का लेवल है ना, तो 880 का लेवल आपका इंपॉर्टेंट है। अब मैंने जब तक यहाँ पे इसके नीचे शॉर्ट करने का देता ना, इस वाली कैंडल के नीचे, तब तक वो नेक्स्ट कैंडल वाली टाइप करता ही रह गया। फिर लास्ट में 3 बजे के बाद क्या ही ट्रेड देते हैं ना, वो वाली बात होती है। एनीवेज आते हैं वापस से। अभी Nifty के लिए कौन सा ब्रेकडाउन पॉइंट है जहाँ पे इसने सपोर्ट कई बार लिया था, 780, 775, वही सेम आ गया कि अगर 7, जैसे उसमें 44,175 था, वैसे ही Nifty के अंदर आपको कौन सा आ रहा है 780, ठीक। नीचे कौन सा सपोर्ट एरिया आ रहा है, सपोर्ट एरिया समवेयर अराउंड। ये नॉर्मल प्रॉफिट बुकिंग है, मैं आपको फिर बता रहा हूँ। सेलिंग के बारे में हम लोग तभी सोचेंगे जब अभी शिफ्ट में वन डे के चार्ट पर रेंज दिखाऊंगा आपको, तब देखना, ठीक है। 720 आपका पहला सपोर्ट, यानी 720 के नीचे आपको एक वीकनेस का साइन दिखेगा टुवर्ड्स 665 और 625। 625 is now very important support, जो पहले रेजिस्टेंस हुआ करती थी अब वो सपोर्ट हो गई। तो यानी कि मुझे बाइंग का लेवल कहाँ मिले, या तो वापस सेवन आपका 775 क्रॉस करे या फिर 625 के आसपास आपके कोई पॉजिटिव एक्शन मिले। आज भी देखोगे तो 627 से ही एग्जैक्टली Nifty लौट रही थी, है ना। वीकनेस मुझे 575 के नीचे ही Nifty के अंदर देखनी है, उससे पहले नहीं, ठीक। एक ये सेलर का जोन था और एक ये आपका ये रेजिस्टेंस था। ये इसको क्रॉस करने के बाद फिर मेरे को शॉर्ट करने का मन नहीं किया था कि मैंने पता लगा 3 बजे के बाद और शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर हो जाए, रिलायंस वगैरह सब भाग ही रहते हैं ना। अभी आप देखोगे तो क्या कैंडल्स का स्ट्रक्चर दिख रहा है वो देखो, हर एक कैंडल इंपॉर्टेंट होती है डेली चार्ट पे। यहाँ पे आपने एक नेगेटिव कैंडल देखी थी, उसके बाद ऊपर खुला, नीचे आया, सपोर्ट लिया और उसके बाद वापस क्लोजिंग ही दे दी। आज इसने क्या किया, ऊपर जाने के बाद क्लोजिंग काफ़ी ख़राब दी है, वो एक्सपायरी में होता है, पुट्स कटती हैं, कटती चली जाती हैं, कटती चली जाती हैं, वैसी वाली कहानी थी, ठीक है। एनीवेज वापस आते हैं, बाइंग के लेवल्स भी देख ली कहाँ पे बाय करना है। उससे पहले बीच में क्या करना है, कोई ट्रेड नहीं लेना, जबरदस्ती ट्रेड क्यों ले, सेलिंग का ट्रेड है तो हम उन्नीस तीन सौ तीस के ऊपर से हम लोग बाय ऑन डिप्स के ही ट्रेड्स को प्रेफर कर रहे हैं कि अपने को नीचे सपोर्ट में बाइंग मिल जाए। कहाँ से, इसके ऊपर 330, इसके याद है थ्री। आज हमने स्विंग ट्रेडिंग वाला Nifty का प्रॉफिट बुक किया था क्योंकि जाना था, है ना।
ये आ गया आपका इसके ऊपर। अभी क्या है, आपको फ्रेश सेल ऑन राइस कब करना है, जब उन्नीस पाँच सौ के नीचे मार्केट आपका क्लोज दे दे, ठीक है। तो लेवल्स हम लोगों ने नोट करी। लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करोगे, मेरे पास ट्रेड आएगा तो मैं करूँगा, नहीं तो ट्रेड छोड़ दूंगा। क्या जबरदस्ती थोड़ी ट्रेड करना है ना, करना ही करना है। चलो आते हैं वापस से और इसका अपना थोड़ा सा ऑप्शन चेन का भी एनालिसिस करते हैं। फ्रेश कहाँ पे कॉल राइटिंग हुई है, उन्नीस हज़ार नौ सौ पे, ठीक है। बाकी कोई खास कॉल राइटर्स नहीं आए हैं। यही एक रीज़न था जो मैं आपको बोल रहा था कि this can be a profit booking. अगर याद रखना, अब ये मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा हूँ, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा हूँ, मार्केट गिरती है साथ में कॉल राइटर्स आ जाते हैं, इसका मतलब क्या होता है कि अब ये गिरावट आपकी सस्टेन करेगी, नॉट अ प्रॉफिट बुकिंग, समझ रहे हो ना। फ्रेश शॉर्ट्स ऐड नहीं हुए मार्केट में। देखो ये सारी चीज़ें मैं फिर बता रहा हूँ, ये सारी पेड क्लासेस में होती हैं, paid class in the sense कि जो मैं ए टू जेड वाले को बताता हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान से समझना। जैसे मार्केट जब ऊपर जाती है तो यहाँ पे पुट राइटर्स को आना ज़रूरी होता है, दैट मीन्स वो आपके फ्रेश लॉन्ग साइड हो रहे हैं या फिर पुट राइटिंग फ्रेश हो रही है। सेम चीज़ यहाँ पे कॉल राइटर्स नहीं आए, इस लेवल पे तो आ गए, नाइनटीन नाइन हंड्रेड पे तो आ गए, चलो ठीक है मानते हैं नाइनटीन नाइन हंड्रेड पे आ गए, लेकिन यहाँ पे आपके कॉल राइटर्स भी आने चाहिए थे गिरावट के साथ, बट वो नहीं आए। वेयर पुट राइटिंग्स की अगर मैं बात करता हूँ तो नाइनटीन सेवन हंड्रेड पे थर्टी लैक्स की पुट्स बैठी हैं, ठीक है। तो हमने क्या चीज़ सीखी कि अगर आपको पता करना है कि गिरावट एक प्रॉफिट बुकिंग है या फिर आपकी शॉर्टिंग बनी है, कैसे पता करेंगे इससे। सेम चीज़ फ्रेश लॉन्ग बने हैं या फिर आपकी तेजी आ रही है वो सस्टेन रहेगी या नहीं रहेगी, मान लो शॉर्ट कवरिंग का मूव आ रहा है या फिर वो तेजी फ्रेश है, तो आपको इससे आइडिया लग जाएगा, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा था कि नॉर्मली ऐसा कुछ वो नहीं है कि यहाँ से गिरावट शुरू हो जाएगी या ना, ठीक है। होने को कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मैं फिर कल भी ये बात बताई थी कि होने को कुछ भी हो सकता है, लेकिन अपने को क्या है लेवल्स पे काम करना है, ठीक। नेक्स्ट आते हैं बैंक Nifty में फोर्टी फोर थ्री हंड्रेड पे आपकी, और यहाँ पे ये है फाइव लैख फोर लैख, मतलब कॉल लेटर्स थोड़े से ज़्यादा है as compare to put writers. ये चीज़ हम लोगों ने कल भी देखी थी। रिस्क रिवॉर्ड वाइज आज मैं Nifty को प्रेफर करता, सॉरी बैंक Nifty को प्रेफर करता बाइंग साइड में, उसका रीज़न क्या था, चली नहीं थी ये, है ना। लेकिन आपकी IT एक हज़ार पॉइंट भागी, कल हम लोगों ने IT का चार्ट स्पेसिफिकली लगाया भी था, ठीक है। थोड़ा सा उसकी भी एनालिसिस कर लेते हैं, C N X I T और आपका रिलायंस का है ना, ताकि Nifty में और आइडिया लग जाएगा। ये देखो कल हम लोगों ने देखा था, ये फ्रेश ब्रेकआउट था इसके ऊपर आपका, और सेम चीज़ आपका रिलायंस के अंदर भी था। तो उसमें फिर आपको शॉर्टिंग के बारे में सोचना भी होता है, तो आपको कम क्वांटिटी एक दिन में सोचा, जब भी ट्रेंड रिवर्स होगा ना, बता के होता है ट्रेंड रिवर्स, ऐसा नहीं कि आपका सीधा, जैसे ये कैंडल है, इस कैंडल में आपको एक दिन का ट्रेड छूट जाएगा शॉर्ट साइड का, करना भी नहीं है, हमें टॉप थोड़ी पकड़ना है, है ना। जब एक नेगेटिव एक्शन दिखेगा तब अपने को करना होता है। तो ये Nifty इसका भी है, रिलायंस वीक का होगा तेईस सौ चालीस के नीचे ही, ठीक। तो आई होप आपको सारी बात समझ में आई होगी। आज के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.